कुछ पानी हमारी किड़नी और लीवर में मुझूद होता है। हमारे पेट, ब्लैडर यानि की मुत्राशय और रीड की हड्डियों में स्पाइनल फ्लूइड की तरह जमा होता है। हमारे दिल और दिमार लगभग 25 प्रतिशत तक पानी से बने होते हैं। वही हमारे फेटों में लगभग 83 प्रतिशत पानी मुझूद होता है। लेकिन पूरे शरीर में सबसे जाधा पानी हमारी सेल्स यानि की कोशिकाव में मुझूद होता है। आपको जानकर हेरानी होगी कि हमारी हड्डियां जो की पूरी तरह सक्त और सूखी दिखाए देती हैं। उनके अंदर भी 31 प्रतिशत तक पानी होता है। इस तरह से कुल मिला कर अगर देखा जाए तो हमारी शरीर में सबी अंगों को अपना काम सही तरह से करने के लिए पानी की ज़रूरत पड़ती ही है। और इसी वज़े से एक व्यक्ति चाहे खाना खाये बिना लंबे समय तक रह ले लेकिन पानी पिये बिना एक दिन भी नहीं रह सकता। पानी हमारे शरीर के लिए इतना अधिक ज़रूरी होने की वज़े से हमें इस से जुड़े नियमों का पालन करना बहुत आवशक हो जाता है क्योंकि पानी पीने का तरीका, पानी पीने का समय और पानी पीने की मातरा का हमारे शरीर पर अच्छा और बुरा दोनों तरह से बरतने से हमारे शरीर को बहुत ज्यादा नुकसान होता है। पीने से जुड़ी हुई गल्तियों के कारण होती है। पानी पीने का तरीका बदल देने से पूरी तरह ठीक किया सकता है। और सिर्फ और सिर्फ पानी की मदद से ही बिना डाइट और एक्सरसाइस के एक महिने में 5 किलो से जादा वजन घटाया जा सकता है। पानी पीने से जुड़े हुए नियम वैसे तो बहुत आसान है लिकिन इनके फायदे अद्भूत है। हमें पानी कैसे और कितनी मातरा में पीना चाहिए, कब-कब और किस तरह पीना चाहिए और अलग-अलग समस्याव से किवल पानी के इस्तमाल से कैसे चुटकरा पाया जा सकता है। दिन भर में पानी पीने की मातरा हर व्यक्ति के शरीर के आकार, वजन, फिजिकल एक्टिविटी और मौसम पर निर्भर करती है। रोजाना हमारे शरीर से बेशाब, मल और पसीने के जरिए पानी लगातार कम होता रहता है। और साथ ही बोलने और सास लेने की प्रक्रिया में भी शरीर का पानी भाब बनकर बाहर निकलता रहता है। इस तरह से हम रोजाना 2-3 लिटर पानी हमारे शरीर से बाहर निकाल देते हैं। इसलिए सामन्य तह एक पुरुष को दिन भर में धाई से लेकर 3.5 लिटर तक पानी पीने की सलह दी जाती है। और महिलाव को 2-3 लिटर पानी पीना शरीर के लिए अच्छा माना जाता है। अगर आप रोजाना सुभा या शाम के समय वर्काउट करते हैं तो उस धिती में पानी की मातरा को थोड़ा बढ़ा देना चाहिए। और खास कर गर्मियों में बताई गई मातरा से थोड़ा जादा पानी पीना चाहिए। ज़ादा पानी पीना वैसे तो हमारी सेहत के लिए अच्छा होता है। लेकिन शरीर में पानी की ज़रूस से ज़ादा अधीकता हमारी किड्नीओं के लिए हानी का रगभी हो सकती है। आप दिन भर में सही मातरा में पानी पी रहे है या नहीं, इसे पेशाब यानि की यूरीन के कलर से पहचाना जा सकता है। अगर आपके पेशाब का रंग पीला है, तो यह निशानी है कि आपका शरीर dehydrated है और आपको पानी पीने की आवशकता है। वही अगर आपकी यूरीन का कलर पानी के तरह साफ होता है, तो यह दर्शाता है कि आपकी बॉडी पूरी तरह hydrated है। हमें पानी कब-कब पीना चाहिए? इससे ज़्यादा ध्यान देने वाली बात यह है कि हमें पानी कब नहीं पीना चाहिए, क्योंकि गलत समय पर पानी पीने से हमारी शरीर पर सबसे ज़्यादा बुरा प्रभाव पड़ता है। अच्छी सेहत और पानी से मिलने वाले सभी तरह के पोशक तत्वों का पूरी तरह लाब उठाने के लिए अपने दिन की शुरुवात चाय या कॉफी की जगाप पानी से करें। चाहे प्यास लगी हो या ना लगी हो। रोजाना सुबह उठकर एक से दो ग्लास यानी की लगबग 500 एमिल पानी जरूर पीएं। खाली पेट पानी पीने से हमारे पेट और आतों की अच्छी तरह से सफाई होती है। और साथ ही राद भर में जमा हुई मुह किलार भी पेट के अंदर पहुच पाती है। आयरवेद में सुबह सुबह बनने वाली मुह किलार को सोने से भी जादा महतोपूर पताया गया है। क्योंकि सुबह के समय बनने वाली मुह किलार में हमारे शरीर के लिए आवशक सभी तरह के एंजाइम्स होते हैं। जो कि खाली पेट पानी पीने से हमारे शरीर में प्रविश करते हैं और हमारी सेहत पर अच्छा प्रभाव ढालते हैं एक ग्लास में लगभग 200 ml पानी आता है और इस तरह दिन भर में धाई से लेकर 3 लिटर पानी पीने के लिए सुबह खाली पेट दो ग्लास याने की 500 ml एक ग्लास नाशते के आदे गंटे बाद एक ग्लास दिन के खाना खाने के 40 मिनिट पहले और 40 मिनिट बाद दो ग्लास पानी शाम के समय एक गंटे के अंतराल में और एक ग्लास रात के खाने के 40 मिनिट पहले और 40 मिनिट बात पिए इसके अलावा अगर आप रोजाना जिम या वर्काउट करते हैं या आपकी जौब में बाहर गुमना, चलना, फिनना या शारीरी काम करना शामिल है तो काम करने के दोरान बीच बीच में आधा आधा ग्लास करके लगभग दो ग्लास पानी जरूर पिए यह तो हो गई बात हमें कब-कब पानी पीना चाहिए अब जानते हैं हमें पानी कब नहीं पीना चाहिए कभी भी खाना खाने के तुरन पहले या तुरन बात पानी ना पिए क्योंकि ऐसा करने से खाया हुआ भोजन ज्यादा पतला हो जाता है और खाना ठीक से नहीं पच पाता जब हम खाना खाते हैं तो खाना खाने के पहले निवाले के साथ ही उस खाय हुए भोजन को पचाने के लिए हमारे पेट में digestive juices याने की पाचकरस बनना शुरू हो जाते हैं पाचक रस अपनी गर्मी से पेट में मुझूद भोजन को पचाते हैं ठीक उसी तरह जिस तरह से हम कच्चे खाने को गरम करके पकाते हैं खाने की तुरन बाद पानी पीलेने से खाना ठीक तरह से पचने की जगा सड़ने लगता है और ग्यास बनने लगती है अगर आपका दिन भर बैठने का काम है तो खाना खाने के तुरन बाद पानी पीने की वज़े से बनी गैस हमारे शरीर के दूसरे अंगों में भी जाकर जमा हो सकती है जिसकी वज़े से समय के साथ साथ पेट, सर और जोडों में दर्द रहने की समस्या होने लगती है पेट का खाना नहीं पचने की वज़े से जो सबसे बड़ी समस्या होती है वह है एसिडिटी और जो लोग लगातार खाना खाते ही पानी पी लेते हैं उन्हें लंबे समय तक पेट में जलन और एसिडिटी की समस्या का सामना करना पड़ता है अगर लगातार पेट का खाना ठीक तरह से नहीं पचे तो इसके चलते शरीर में कोलेस्टरॉल भी बढ़ने लगता है और साथ ही यहाँ शरीर में यूरीकैसिट की मातरा को भी बढ़ाता है इसलिए कभी भी खाना खाने की तुरन बाद या पहले पानी न पीए हमेशा खाना खाने के 40 मिनिट से एक घंटे बाद ही पानी पीए अगर आप बहुत ज़ादा सुखा भोजन करते हैं तो खाना खाने की तुरन बाद 2-3 घुट पानी पिया जा सकता है लेकिन फिर भी अग खाली पेट पानी पीए तो हमेशा इसे पेशाघ करने के पहले ही पी ले और ठीक इसी तरह दिन में हर समय पानी पेशाघ करने के तुरन बाद कभी ना पीए क्यूंकि जब हम estas करते हैं तो हमारे शरीड के अंध्रुणी अंग तेजी से सिकूडते हैं और ऐसी स्थिति में तुरन पानी पी लेने से अंद्रूनी अंग और नसे कमजोर होती है जिसकी वज़े से धीरे धीरे पेशाब न रोक पाने और पानी ठीक से न पचने की समस्या पेदा हो जाती है और पानी पीते ही बार-बार पेशाब आने लगती है चाई या कॉफी जिसी गरम चीजों के तुरन बार थंडा पानी न पीए क्योंकि ऐसा करने से हमारे गले और टॉंसिल्स को नुकसान पोचता है तिक इसी तरह थंडी ताशिर वाले फल, खटे फल या जिनमें पहले से ही अधिक मातरा में रस पाया जाता है उन्हें खाने के तुरन बार पानी पीना अवाइट करें क्योंकि पानी पीलेने से वह हमारे पेट में पूरी तरह पच नहीं पाते जिसकी वज़े से सर्दी खासी और पेट खराब होनी की संभावना काफी ज़्यादा बढ़ जाती है